ज्वलरी कारोबार से जुड़े समुहों पर चापे मारी, तीन कारोबारी समुहों के ठिकानों पर एक साथ कारवाई की गई है। जैपूर के बड़े कारोबारी समुहों पर चापे मारी की गई है। एक समुह पर छे साल के भीतर दुबारा से चापे मारी है और वहीं एक फाइनेंस गुरुप से जुड़ा हुआ कारोबारी है। बड़ी संख्या में अवैद लेंदेन की शिकायते मिली थी। उनकी जैप की आधार पर चापे मारी की गई है। करोरो रुपे की कर्चोरी इन कारोबारी समुहों से उदागतर हो सकती है। अवैद रतनों, जोएलरी, फाइनेंस से कारोबारी सीदाद उड़ा है। वहीं बड़ी संख्या में बेनामी संपत्ती भी कारोबारी समुहों से निकल सकती है। हलांकि अभी जाच शुरुआती है, आएकर विभाग की ती में कारोबारी समुहों के ठीकानों पर पहुंची है। जाच की जा रही है। जाच में जो दस्तावेज मिलेंगे, उनके आधार पर आएकर विभाग जाद आगे बढ़ाएगा। हला है कि इस पूरे मामले में तो कि फाइनेंस कारोबार से जुड़ा एक कारोबारी भी शामिल है। इसे में नग्ती मिलने की भी पूरी समभावनाय जताइक जा रही है। वहीं बड़ी संख्या में जोल्दी और जमीनों के दस्तावेज भी दरामद हो सकते हैं। जो अवैद कमाई के संभावित माने जा रहा है। आयकर विभाग मान दहा है कि यह प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी कारवाईों में से एक हो सकती है। जो बड़ी करने की पूरी कारोबारी के लिए तो तीन कारोबारी समुह को निशाना यहां पर बनाया गया है। गरन इन्विस्टिकेशन विंक के तरफ से जिसमें यह कारवाई की गई है। बड़े पैमाने पर चूरी का यहां पर खुलासा जो है वो हो सकता है। अक्तर वहाग की यह बड़ी कारवाई है।